बतादें आपको ग्रहाव नक्षत्र के हिसाब से व्यक्ति का भाग हमीशा बदलता है इसी के चलते समय का चैन भी किया जाता है वैसे भी ग्रहों से निकलने वाली उर्जा मनुश्य के सामान जीवन को हमीशा प्रभावित करते रहती है यानि की रोजाना की जिन्दगी में इससे लाब और नुकसान का सामना भी हमें जरूर करना पड़ता है जी के चलते हैं हमारे जीवन में खुशी और गम दोनों आते जाते रहते हैं जब भी कोई ग्रह अपनी राशी परिवर्तन करता है तो उसका सभी राशियों पर असार देखने के लिए जरूर मिलता है आज मई महीने का अंतिम दिन है और अब जोतिश के गुरू बता रही है कल सुभह यानी की एक जून की सुभह इन राशियों की तकदीर हमेशा हमेशा के लिए बदलने वाली है इनका हल लमह अवासान हो जाएगा वह इनकी जिन्दगी के सारे आयाम एक साथ बदल जाएंगे कल्याड इनका होने से कोई भी नहीं रोक सकता है तो चले आपको बताते हैं कौन सी है वो तीन राशिया धनू मकर और कन्या राशिय बतादें आपको अब एक जून की सुभह सुभह इन राशियों को मनचाहा प्यार मिलने के योग बन रहे है इनके जीवन में अब पैसों की बारिश होने बाली है और सारी समस्याओं का समाधान भी एक साथ हो जाएगा जो इनके लिए कहीं न कहीं सुखद अनुभूती का एहसास कराता हुआ नजर आएगा और इनका जीवन भी धन हो जाएगा नेक्स्ट नाइन प्रिच्वल से आकाश की बॉट नेक्स्ट नाइन प्रिच्वल से अकाश की बॉट